हेलो एंड वेलकम दोस्तो आज की सुडियो मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप किसी भी मोटोरोला मोबाइल के अंदर एप लोक को केसे लगा सकते हैं Moto Mobile के अंदर App Lock लगाने के लिए आपको आपके Mobile के अंदर कोई भी option देखने को नहीं मिलता इसके लिए आपको याप प्लेश्टोर से एक app डाउनलोड करना पड़ेगा इसके लिए आपको याप प्लेश्टोर को open कर देना है प्लेक्टोर को open करने के बाद उपर आपको यहाप सर्च कर देना है app lock आपको simply यहाप app lock सर्च कर देना है app lock सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से यहाप यह app lock दिखाए देगा आपको यहाप इस वाले app lock को आपको download कर देना है इसे डाउनलोड करने के बाद आपको इसे ओपन कर देना है इसे ओपन करने के बाद जो भी आप याप एप लोग के लिए पासवर्ड लगाना चाहते है आपको याप उस पासवर्ड को याप एक्रियेट कर देना है अगेन आपको यहाँ पे उस password को draw कर देना है जैसे ही आप यहाँ पे उस password को draw करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का interface आएगा अब आपको यहाँ पे agree and start के ऊपर click कर देना है अब आपको इसे यहाँ नोटिफिकेशन की permission दे देनी है नोटिफिकेशन की permission दे देने के बाद आपको यहाँ पे जिसबे app को यहाँ पे lock करना है आपको यहाँ उसके आगे यहाँ पे lock का बटन दिखाए देगा आपको simply यहाँ पे click कर देना है इसके बाद आपको यहाँ पे permit के ऊपर click कर देना है और आपको या पे app lock को ढूंडना है और या पे click कर देना है और इसे या पे permission को दे देना है और again आपको या पे दूसरी permission दिखाए देगी अब again आपको या पे permit के ऊपर click कर देना है और या पे app lock को आपको या पे ढूंडना है और यहाँ पर इसके उपर क्लिक कर देना है और इसे आपको यहाँ पर इनेबल कर देना है इसे इनेबल करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर मेरे सभी यहाँ पर आटोमेटिकली यहाँ पर एप लॉक हो चुके अब आपको यहाँ पर जिन भी एप को अगर आपको इस सोटोड होती है तो प्लीज दोस्के चानले को सबस्क्राइब कीजिए सब्सक्राइब करना विलकुल फ्री है